So a very good evening to everyone. आइए चर्चा करेंगे kundalini का इम्पैक्ट बॉडी के वेरियस सिस्टम्स पे। मैं सारे सिस्टम्स के थोड़ा नाम पहले लिख लूँ, खैर ऐसे ही बताता हूँ आपको, सुनिए। kundalini या जब तुम्हारी अवेकनिंग होती है, और अवेकनिंग कोई मजाक तो है नहीं, it's a really stressful painful process. Okay, one should be very much clear that yes, it is stressful and painful process beyond doubts. और जब उतनी बड़ी शक्ति तुम्हारे पास आएगी कि तुम ब्रह्मांड को अपने शरीर में देखो, अब उसके लेवल्स अलग-अलग हो सकते हैं अवेकनिंग के, किसका क्या अवेकन हुआ है, ठीक है, किसी का कोई चक्र अवेक-, अवेकन हुआ है, किसी का कितने अवेकन हो गए चक्र, या कितना कहाँ तक देख पा रहा है। अब ये तो उसी लेवल पे है कि ये जीसस का लेवल क्या है, बुद्ध का लेवल क्या है, उसमें भी कंपैरिजन है, कृष्ण का लेवल क्या है, भाई वहाँ पे भी कंपैरिजन किया जा सकता है। तो कौन कितने लेवल तक है ये एक अलग चीज़ है, ठीक है। <clears throat> ओशो का भी लेवल हो सकते हैं और संतों के भी लेवल हो सकते हैं। साईं बाबा का अलग लेवल होगा, नानक जी का लेवल अलग होगा, और कबीर का लेवल थोड़ा अलग होगा, और, उम, रहीम का लेवल अलग होगा। तो everybody has a level, you know. So आप कितने अवेकन हैं। अब उतनी बड़ी पावर जब बॉडी में आएगी तो बॉडी के सारे सिस्टम्स को प्रभावित करेगी करेगी, ये नेचुरल सी बात है, ठीक है ना। बॉडी के जितने भी सिस्टम्स है, सर्कुलेटरी सिस्टम हो, चाहे रेस्पिरेटरी सिस्टम हो, पाचन तंत्र हो, डाइजेस्टिव सिस्टम हो, इम्यून सिस्टम हो, whether it is skeletal system, मतलब बॉडी में जितने भी system, endocrine system, every system has something to do with kundalini. Okay, and it is going to impact every system of your body. It's a very natural thing. जब पूरी शरीर में ही इतना बड़ा परिवर्तन हो जाएगा, ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगी, तो सारे सिस्टम्स पे kundalini का इफेक्ट आएगा। तो सबसे पहले नर्वस सिस्टम की बात करते हैं, क्योंकि नर्वस सिस्टम में न्यूरॉन्स मेन है। सो नेचुरली न्यूरॉन्स में एक चेंज आता है। अब वो चेंज इतना डीप है कि उसको ऐसे समझाया नहीं सकता। अब आपकी बॉडी के न्यूरॉन्स को हीट चाहिए, वो गर्मी चाहिए जिससे वो फैलें, नसें फूलें और उनमें कंडक्शन बढ़े, तो आपकी एनर्जी ऊपर को धक्का मारे kundalini, वो सब, इसलिए नर्वस सिस्टम पूरा चेंज होता है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि न्यूरॉन्स की पोजीशन भी चेंज हो सकती है। हो सकता है कुछ न्यूरॉन जो बॉडी के मसल्स हैं उनमें जो न्यूरॉन्स हों चिपके हुए वो खिसकते हों, हिलते हों, या ऐसा हो सकता है कि आपको कभी अजीब अजीब सा महसूस हो। उसका मेंटल इफेक्ट बहुत ज़्यादा है, नर्वस सिस्टम पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है kundalini का। एनजाइटीज़ हर समय है, फियर्स हर समय है, डिप्रेशन है, बैठे रहोगे उबे उबा उबा ऊब महसूस कर सकते हो, कभी-कभी भयंकर चिंताएँ हो रही हैं, कभी-कभी बहुत सारे विचार आक्रमण कर रहे हैं। तो nervous system is always busy.
तो kundalini का क्या है, व्यापक प्रभाव है, जितने भी नर्व सेंटर्स हैं उसी हिसाब से विचार जनरेट होगा। मान लो अनाहत से निकल चल रही है अवेकनिंग, तो अनाहत से तो थॉट्स इमोशंस फ्लो हो रहे हैं, पता लगा इतने इमोशन हो गए हैं कि आँखों से आँसू बह रहे हैं, पता नहीं इमोशनों में ही बहे जा रहे हैं। आ, पता लगा नीचे मूलाधार में है तो या स्वाधिष्ठान में चल रही है kundalini, तो पता लगा काम के ही विचार आ रहे हैं। कहीं <clears throat> अजना में है तो अलग विचार है, कहीं कुछ है, तो नर्वस सिस्टम का व्यापक इम्पैक्ट है, ठीक है। दूसरा जो सिस्टम है जो ज़्यादा प्रभावित है वो है सर्कुलेटरी सिस्टम, क्योंकि हार्ट से रिलेटेड है, ठीक है। चूँकि परमेश्वर हृदय में ही रहते हैं इसलिए हार्ट की बीट बढ़नी स्वाभाविक है, ठीक है। और रिदम क्या है, अनकंट्रोल्ड है। कभी हार्ट ज़ोर से धड़केगा, कभी धीरे धड़केगा, ये एयर के प्रेशर पर होगा, ठीक है। हार्ट की बीट्स बढ़ेंगी, वो दिमाग को प्रेशर डालेगी, तुम्हें लगेगा दिमाग फट सकता है, ऐसा कुछ होगा नहीं, फटेगा नहीं, वो वो ऐसे ही है। तो अनइवन हार्ट बीट का अनुभव तुम्हें होगा, कभी तेज़ कभी धीरे, कभी तुम बैठे बैठे देखोगे दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा है, तुम्हें अनुभव होगा पूरी बॉडी साथ में हिल रही है, इतनी ज़ोर से धड़क सकता है, ठीक है। तो there is a impact on circulatory systems. Circulatory system, अब ये <clears throat> blood है, कितनी ऑक्सीजन जानी चाहिए, ये तो kundalini खुद ही कंट्रोल करती है, ये आप नहीं कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो kundalini जो आपको मैनेज करेगी तो वो अपने हिसाब से मैनेज करेगी। तो आपके सिस्टम्स को आप नहीं मैनेज कर रहे हो, kundalini मैनेज कर रही है, आप बस हेल्प कर सकते हो। Similarly a very important one is digestive system. चूँकि जैसा खाना खाओगे वैसा मन हो जाता है, इसलिए अब तुम मुझे देखोगे तो मैं बड़ा अजीब अजीब किस्म का खाना खाते रहता हूँ बीच बीच में, पता नहीं मेरे सिस्टम्स कुछ अलग तरीके से काम करते हैं कि मैं मैं तो बहुत सारा ऑयली भी खा ले रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें खा ले रहा हूँ, सब एक ही मिनट में पच जाता है खाना, इतनी ज़्यादा हीट है पेट में कि सब खाना जितना भी खाते रहो वैसे ही ठंडा इतना हो रहा है, फूड सब तुरंत बर्न हो जाती है, because ये जो गैस्ट्रिक फायर है ना बहुत ज़्यादा विगरस हो जाती है, it's very vigorous, so you will be feeling very hungry, you know. So digestive system क्या बहुत इम्पैक्ट बढ़ता है। अब ये करते क्या है, इनकी चालाकी मैं तुम्हें बता देता हूँ। जैसे पेट खाली होता है ना, अगर तुमने पेट खाली हो गया, ठीक है, तो निगेटिव थॉट्स आने शुरू हो जाएँगे, निगेटिव थॉट्स की बारात लग जाएगी, तुम इतना इतना डिप्रेस महसूस महसूस करोगे, इतना अधिक डिप्रेशन हो जाएगा कि तुम सोचोगे यार ये ज़िंदगी बेकार है, पेट को खाली रखना ही नहीं है, मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ। फिर क्या होगा, थोड़ी देर बाद जैसे पेट खाली रहेगा तो इस डिप्रेशन के फेस से, ऐसा नहीं कि ये फेस ऐसे रहेगा, अगर तुम नहीं कुछ मान लो खा रहे हो तो डिप्रेशन का फेस फिर उठे, फिर उठेगा क्या, फिर पेट में हवा भर जाएगी, फिर हवा से ये फिर से kundalini हवा से प्रेशर मारेगी और आगे बढ़ेगी। तो ये उसकी एक मेथड है कि पेट की एनर्जी को, गैस्ट्रिक एनर्जी बढ़ाओ, फूड को जल्दी डाइजेस्ट करो, पेट खाली करो, पेट खाली करो, इसमें हवा भरो, और इसमें हवा भरो और इसको ऊपर फेंको, अपान भरेगी, अपान नीचे से वायु नहीं निकलेगी, अपान को ऊपर फेंकेगी वो, ठीक है। तो अपान को थ्रो मारती है, तब ऊपर हार्ट से माइंड के चक्रास पे, माइंड पर लोड मारती है, तो स्पेसिफिक पॉइंट्स पे आपको लोड महसूस होगा, ठीक है।
तो ये तरीका है उसका। जहाँ तक मैंने देखा है दोनों तरीके से, कभी भारी खाली पेट kundalini अच्छी चलती है, कभी मतलब क्रिया होती है, कभी भरे हुए पेट से। भरे हुए पेट से अलग किस्म की क्रिया होगी। खाले में कभी ऐसा लगेगा जैसे बिल्कुल बॉडी लीन, बिल्कुल एक बच्चे जैसी बॉडी हो गई है। आप खाली बैठे हो, बिल्कुल पतले दुबले, बिल्कुल बॉडी बिल्कुल पंद्रह साल के आपको बच्चे जैसी महसूस होगी, और फिर कभी कभी मोटी तगड़ी महसूस होगी। अब ये वो चेंज होता रहता है उसमें। बोन्स हैं या बॉडी के पार्ट्स हैं, जैसे कभी आपको लगेगा आपके पैर की तरफ बहुत ज़्यादा भारी है, मजबूत हो गए हैं। कभी कभी आपको लगेगा आपके हाथ लोहे के हो गए, आप दीवार फोड़ दोगे मुक्का मार के। और कभी कभी ऐसा लगेगा ताकत ही नहीं है शरीर में। अब अलग अलग जगह वो स्पेसिफिक काम करेगी, ठीक है ना, तो उसी हिसाब से मसल मस्कुलर सिस्टम पे भी इम्पैक्ट रहेगा। तो कभी कभी आपको लगेगा कि आपके मसल्स किसी हाथी के जैसे हैं, और कभी आपको लगेगा कि यार बॉडी में बिल्कुल भी ताकत नहीं, अब ये ये, ये पेन को भी उठा उठाने के लायक ताकत नहीं रहेगी। सो एवरी टाइम कभी आपको ऐसा लगेगा जैसे कि दोनों भुजाओं में बहुत ताकत आ गई, आपकी आर्म्स बहुत स्ट्रांग है। कभी लगेगा लेग्स, कभी लगेगा बॉडी का नीचे का पार्ट तो बिल्कुल डेड हो गया है, ताकत ही नहीं है पैरों में। कभी लगेगा ऊपर का पार्ट डेड हो गया, नीचे ताकत ताकत है। सो it works कि कहाँ पे कैसे, कहाँ पे कैसे, कुछ आपको कुछ अंदाज नहीं है, आपको कुछ सोचना भी नहीं है इतना, मैं आपको बता दूँ। वो kundalini का काम है, वो अपना काम कर रही है बस, that is there is, ठीक है, उसमें ज़्यादा सोचना नहीं है। सिमिलरली स्केलेटल सिस्टम है, अब बोन्स है, बोन्स के अंदर kundalini बोन मैरो में जा जा करके उसकी सफाई खींचती है। कभी लगेगा आपकी हड्डी में ताकत ही नहीं है, आपको लगेगा वो कैल्शियम डेफिशिएंट हो गया। पहले तो बीच में मुझे लगता था मेरे में कैल्शियम की कमी, मैंने दूध की दूध पीना भी बंद कर दिया था, दूध की क्वान्टिटी मैंने बढ़ा दी, मैं कैल्शियम लो, कुछ नहीं, वो ऑटोमेटिक है। वो कभी लगेगा आपको बोन मैरो हड्डी बहुत मजबूत हो गई है, भारी हो रही है, कभी आपको लगेगा बिल्कुल हल्की हो गई है। तो इनिशियल स्टेजेस में प्रॉब्लम है, लेटर ऑन आप समझ जाते हो कि यह सब ये एक, एक रिपीटेड एक्सरसाइज टाइप की है, ये होगा, इसके बाद ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा। So it it becomes repetitive, तो आपको आदत हो जाती है। इनिशियली आप थोड़ा बहुत घबरा जाते हैं कि ये क्या है भाई, ऐसे क्यों हो रहा है मुझे, कहीं मुझे कोई बीमारी तो नहीं होगी, फलाना ढिमाका, ठीक है। <clears throat> Skin skin पे भी इसका इम्पैक्ट अच्छा है। अगर आप स्किन को देखोगे, स्किन सॉफ्ट रहती है। इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम को अगर देखोगे, स्किन सॉफ्ट रहेगा। <clears throat> खैर नेल्स वेल्स और ये दाढ़ी जल्दी बढ़ती है, आप बूढ़े जल्दी होते हैं, मैं आपसे कह रहा हूँ। एजिंग तेज़ करती है kundalini, एनर्जी निकाल के बालों को जलाना, शरीर के बालों को जला वला देना, नाखून को बढ़ना तेज़ करता है, फास्ट है इसकी प्रोसेस। और कौन सा सिस्टम है? रेस्पिरेटरी सिस्टम वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए रेस्पिरेटरी सिस्टम <clears throat> जहाँ तक श्वसन तंत्र की बात है तो वो तो चलाएगी। अब वो प्राण अपान और कैसे, देखिए इसमें ऐसा है कि kundalini ने आपके डायफ्राम पे एक बंद होता है, ठीक है, वो लगा रखा होता है, वो ऑटोमेटिक है। तो वो उस पर डिपेंड करता है कि सांस चल कहाँ से रही है। सांस कई जगह चलती है, जब डायफ्राम से चलेगी तो अलग सांस चलेगी, डायफ्राम के ऊपर कैसे से। अगर नाभि पे सांस पहुँचती है तब बड़ी तकलीफ होती है। अगर अपान ज़्यादा बाहर निकल रही है, ठीक है, अगर मान लीजिए आपके नीचे से गैस पास ज़्यादा है तो सांस लेने में आपको तकलीफ होगी, क्योंकि वो सब कुछ नीचे को बैठने लगता है, ठीक है। इसलिए उसको नीचे से इसीलिए बंद लगाए जाते हैं हठ योग में, जो बता रहे हैं बंद, कि वो ऊपर को एनर्जी को चैनलाइज करे, ठीक है। जैसे आपने नीचे से लगा दिया, ठीक है, मूल बंद है, there is Jalandhar and Jalandhar यहाँ है, मूल है और बीच में उदयन बंद है, तो तीन बंद हैं। तो जब ये नीचे से क्या करते हैं, मूल बंद को एकदम टाइट बंद कर देंगे, ठीक है। तो जब मूल बंद हो जाए, अगर टाइट रहेगा तो अपान नीचे नहीं जाएगा, तो अपान नीचे नहीं जाएगा तो अपान ऊपर को धक्का मारेगी, तो धक्का मारेगी तो डायफ्राम भी ऊपर को धक्का मारेगा, तो धक्का मारेगा तो सांस लेने में तो क्या होगा, तुम्हें आसानी रहेगी। लेकिन अगर नीचे से अपान वायु मान लो पेट खराब हो जाएगा तो सांस लेने में भी तकलीफ होने लगेगी, खींचना मुश्किल हो जाता है, मैं आपको बता रहा हूँ। कभी कभी आपको यहाँ पर कई चीज़ें महसूस होती हैं, कभी कभी आपको लगेगा आपकी सांस बंद हो रही है, आप सांस नहीं ले पा रहे हो। ये चीज़ें बहुत बंद जगह पे, इन जगहों पे बहुत टाइट कंजेस्टेड प्लेसेस पे आप मत जाओ अगर आप kundalini वुंडलनी करो, क्योंकि वो it create suffocation, तो सांस लेने में तकलीफ होती है, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम का भी प्रभाव है और रेस्पिरेशन नाभि से शुरू हो रहा होता है, नाभि से आपकी सांस चलने लगती है, ठीक है। अब इसमें बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज़ है, इतना कोई कोई जानता नहीं है, ये किसी बड़ी किताब में लिखा होगा, लेकिन जो मैंने एक्सपीरियंस किया वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। और कौन सा सिस्टम है, <clears throat> urinary system, ठीक है। शूशू वाले सिस्टम में क्या है, यूरिन फ्रीक्वेंटली आपको आती रहेगी, थोड़ी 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 ऐसे करके आप जाओगे, आपको लगेगा कि आपको डायबिटीज़ तो नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं है। पेट में पानी नहीं रुकेगा, आप जितना पानी पियेंगे उतनी शूशू निकल जाएगी, क्योंकि बॉडी को वाटर रिटेंशन बॉडी कम करती है kundalini में। जब आप अवेकनिंग चल रही होती है तो पानी बॉडी को कम चाहिए, आपको थर्स्ट भी कम लगेगा, आपको ज़्यादा पानी की आवश्यकता महसूस नहीं होगी, आप थोड़ा पानी कम पियोगे, चाहे गर्मी का मौसम भी हो, आपको लगेगा थोड़ा पानी पी लो काम चल जाएगा आपका। और जितना पानी पियोगे यूरिन तुरंत हो जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिल्टर है वो तुरंत साफ़ करता है, ठीक है। वो उतनी उनकी प्रोसेस ऐसी है कि वो फ्रीक्वेंट, तो आप पानी पियोगे निकालो, पानी पियोगे नहीं, बॉडी में पानी रिटेन नहीं करते हैं, क्योंकि इसका एक फ़ायदा मेरे ख्याल से ये भी है कि जितनी गंदगी है उसको जल्दी जल्दी बाहर फेंकती है, <clears throat> जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो भी वो निकालती है। जहाँ तक पॉटी की बात है तो पॉटी बहुत टाइट होगी और बहुत कम मतलब होगी, एक दिन में एक बार हो जाएगी, लेकिन उसको भी मतलब <clears throat> ये कम करते हैं, क्योंकि अगर ये थोड़ा सा खाने को पेट में रोकती है kundalini, इंटेस्टाइन में सड़ाते हैं खाने को, सड़ाने से गैसें बनती है तो प्रेशर बनता है, तो पेट में थोड़ा रोकते हैं, पेट को थोड़ा खाना रोकते हैं, तो पॉटी थोड़ा ज़्यादा नहीं होगी, थोड़ी थोड़ी पॉटी आपको होगी, पर होगी <clears throat> daily. और कौन से सिस्टम्स बच गए, कोई सिस्टम रह तो नहीं गया। Endocrine system, okay, endocrine system तो आप जानते ही हैं, हर एक एंडोक्राइन ग्लैंड के पास एक चक्र मौजूद है ही है, तो इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट है, ठीक है। <clears throat> तो जैसे वो चक्र जागृत होता होगा या होता है, उसके पास केमिकल्स निकलते हैं, तो उसकी वाइब्रेशन और इफेक्ट करती है बॉडी को, वैसे वैसे साइमल्टेनियसली और स्पॉन्टेनियसली आपका बिहेवियर भी होता रहता है। <clears throat> तो इस तरीके से जो वेरियस सिस्टम्स हैं उसको kundalini बॉडी के इम्पैक्ट करती है, ठीक है।
कोई सिस्टम अगर रह गया हो तो हाँ जॉइंट्स में जैसे है जॉइंट्स में आपको लगेगा कभी कभी <clears throat> pen हो रहा है there is pain आपको लग सकता है कि आपको थोड़ा तकलीफ़ हो रही है जॉइंट्स में, लेकिन कोई ख़ास बात नहीं है, सब होता रहता है। नी के जॉइंट्स में आपको लग सकता है कभी कभी कि नी नहीं मुड़ रही है या पीछे पेल्विक रीजन में, कभी पेक्टोरल रीजन में आपको लग सकता है कि दर्द हो रहा है। पेल्विक में ज़्यादा परेशानी है। पेल्विक में ज़्यादा चेंजेस होते हैं। <clears throat> Neurons का बहुत सारी चीज़ें जो पता नहीं कौन कौन से मसल्स के नाम है मैं देख रहा था, वो सब शिफ्ट होते रहते हैं। तो इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम बढ़ती है पेक्टोरल में पेल्विक में, नीचे नीचे की ओर, ठीक है, हिप्स में। आ, मेरे ख्याल से हमने सारे सिस्टम कवर कर लिए क्या? अगर हम इंद्रियों की बात करें आँखों की तो आँखों पे नेचुरली आपके हार्ट से साफ़ होने से आँखों पे आपका इफ़ेक्ट आता है। आँख थोड़ी लाल लाल रहती है, हल्का सा लाल ही ज़्यादा रहेगी, <clears throat> ठीक है, क्योंकि बीपी हाई रहता है आदमी का। नेचुरली आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा हाई रहता है, शुगर वुगर सब नॉर्मल रहता है, कोई दिक्कत की ऐसी बात नहीं। तो ये सारे सिस्टम्स हैं बॉडी के। और रिप्रोडक्टिव सिस्टम को भी देख लेते हैं, वो क्यों छोड़ते हैं। रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी इट्स वो जैसे देखिए उसको एक नॉर्मल तरीके से लीजिए, जैसे आपके ऊपर काम आया तो आपने काम कर लिया। अगर आप देखिए ज़्यादा चीज़ों को रोकेंगे तो फिर दिक्कत आएगी, क्योंकि बॉडी में बहुत ज़्यादा एनर्जी हो जाएगी। अगर सीमेन रिटेंशन ज़्यादा करेंगे तो यहाँ चेस्ट में आपको पेन होगा, फिर सर में आपके इतनी, उतना आप बर्दाश्त ही नहीं कर पाओगे थोड़े समय में, वैसे भी वो ऑटोमेटिकली रिलीज़ ही कर देते हैं उसको, उन्होंने खुद ही बना रखा है, ठीक है। तो सीमेन रिटेंशन से ज़्यादा कुछ मतलब नहीं है, वो एक साइमल्टेनियस प्रोसेस है, वो उसको उसी हिसाब से वो मैनेज करते रहते हैं। सो ये है बॉडी के वेरियस सिस्टम्स <clears throat> पे kundalini का इफेक्ट, ठीक है। चलिए, thank you.